Hello friends, Kuldeep sir के नाम से इस यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। वीडियो की अगली कड़ी में नर्वस सिस्टम से रिलेटेड हम एक नया वीडियो लेके आए हैं और वीडियो का नाम है इंक्रीज इंट्राक्रैनियल प्रेशर, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त डिजीज़ है, सबसे इंपॉर्टेंट डिजीज़ रहती है नर्वस सिस्टम के अंदर इंक्रीज आईसीपी या ब्रेन इंजरी या आप कह सकते हो सेरिब्रल एडिमा। इंक्रीज आईसीपी या ब्रेन इंजरी या सेरिब्रल एडिमा कब बोलोगे इंक्रीज आईसीपी? क्या होता है इंक्रीज आईसीपी? अगर बात करें तो इंक्रीज आईसीपी जब क्या हो जाए, इंट्राक्रेनियल प्रेशर जो है ये क्या हो जाए more than 15 M M H G, पंद्रह एम एम एच जी से ज़्यादा हो जाए, उस कंडीशन को आप बोलोगे इंक्रीज आईसीपी। तो नॉर्मल कितना होता है? तो नॉर्मल, नॉर्मल जो है वो आईसीपी होता है five to fifteen M M H G. Normal कितना होता है? Five to fifteen M M H G. और एक एवरेज अगर वैल्यू लेके चलें, एवरेज वैल्यू अगर आप, आप लेके चलें तो ten M M H G, ten M M H G. किन किन चीज़ों से मिलके आईसीपी बनता है? तो आईसीपी को बनाने के लिए तीन चीज़ें ज़रूरी होती है। आईसीपी बनाने के लिए तीन कंपोनेंट होते हैं, थ्री कंपोनेंट्स। और वो तीन कंपोनेंट क्या है? तो उन तीनों कंपोनेंट में एक कंपोनेंट तो है क्या, सीएसएफ। एक कंपोनेंट तो है क्या, सीएसएफ। अगर सीएसएफ का एक्यूमुलेशन ज़्यादा हो रहा है, प्रोडक्शन ज़्यादा हो रहा है, तो उस कंडीशन में जो है वो आईसीपी बढ़ जाएगा। दूसरा होता है ब्लड सप्लाई, जो ब्रेन के टिश्यू है उनको क्या, ब्लड सप्लाई। और तीसरी चीज़ क्या है? तो तीसरी चीज़ है, तीसरी चीज़ है कोई भी सेरिब्रम के अंदर कोई लीजन तो नहीं बना हुआ है, है ना, कोई लीजन तो नहीं बना हुआ है, है ना। लीजन, लीजन का मतलब कोई भी कोई वुंड या कोई नोड लाइक स्ट्रक्चर, है ना, कोई ट्यूमर तो ग्रोथ नहीं कर रही है। इन तीन चीज़ों से मिलके क्या होता है, आईसीपी का फॉर्मेशन होता है। तो नॉर्मल आईसीपी कितना, five to fifteen M M H G, average कितना, टेन एम एम एच जी। और हम बोलेंगे कि आईसीपी अगर fifteen M M H G से ज़्यादा चला जाए, उस कंडीशन को आप क्या बोलोगे, इंक्रीज आईसीपी। अब आईसीपी किस किस कारण से बढ़ सकता है? तो आईसीपी बढ़ने के कारण है head injury. Head injury is most common cause, और most common cause of head injury is R T A. R T A means road traffic accident. R T A means road traffic accident, road traffic accident. इसके अलावा कोई इन्फेक्शन हो गया, जैसे पेशेंट को क्या हो गया है, मेनिंजाइटिस हो गया है, या क्या हो गया है, एनसीफेलाइटिस हो गया है, तो उन कंडीशन के अंदर ट्यूमर ग्रोथ कर गई है, सीएसएफ बढ़ चुका है, है ना। सीएसएफ क्या हो गया है, ब्रेन के अंदर सीएसएफ क्या हो गया है, ज़्यादा हो गया है, इंक्रीज सीएसएफ। अगर सीएसएफ ज़्यादा हो गया है तो उस कंडीशन में भी क्या हो सकता है, आपको ज़्यादा देखने को मिल सकती है क्या, सी आईसीपी। इसके अलावा मेटाबॉलिक एरर हो सकता है, कोई मेटाबॉलिक एरर जैसे हाइपोग्लाइसीमिया वगैरह, हाइपरग्लाइसीमिया में पेशेंट चला गया है तो उन कंडीशंस के अंदर।
नेक्स्ट अब हम बात करते हैं साइन सिम्टम की, कि साइन सिम्टम क्या क्या रहेंगे। तो साइन सिम्टम की अगर बात करें, साइन सिम्टम तो क्या क्या साइन सिम्टम होंगे, तो सबसे पहला जो साइन होगा जिसको आप बोल सकते हो अर्ली साइन या अर्लीस्ट साइन। आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा, क्वेश्चन कुछ ऐसे पूछा जाएगा, what is the earliest sign of या early sign of increase ICP. Question पूछा जाएगा, question what is the early sign of increase ICP, early sign of increase ICP, early sign of increase ICP. आपको पूछा जाएगा इंक्रीज आईसीपी का अर्ली साइन क्या है, तो आप बताएंगे कि earliest sign of increase ICP is altered level of consciousness. Patient का लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस क्या हो जाएगा, अल्टर हो जाएगा। या अगर आपको अल्टर्ड लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस ना देके जो है एग्जामिनर बोलेगा रेस्टलेसनेस, क्या रेस्टलेसनेस या इरिटेबिलिटी, या इरिटेबिलिटी, रेस्टलेसनेस या इरिटेबिलिटी। तो आपको बोला जाएगा what is the early sign of increase ICP, increase ICP का अर्ली साइन क्या है, तो आप बोलेंगे रेस्टलेसनेस एंड इरिटेबिलिटी। या आपको दिया होगा altered level of consciousness, patient का कॉन्शियसनेस लेवल क्या हो जाएगा, अल्टर हो जाएगा। इसके अलावा आ, इसको आप जो है वो इनिशियल साइन की कैटेगरी में भी क्या कर सकते हो, काउंट कर सकते हो। आप बोल सकते हो ये क्या है, इनिशियल साइन है, है ना, इनिशियल साइन। अब आपको पूछ सकता है कि जो पेशेंट है, पेशेंट को जैसे ही आईसीपी इंक्रीज हुआ, आईसीपी होने के बाद जो है आ, कारण क्या है कि इसका जो है जैसे ही पेशेंट आईसीपी बढ़ता है तो आईसीपी बढ़ने की वजह से पेशेंट को क्या होने लग जाता है, लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस अल्टर क्यों हो रहा है, या रेस्टलेसनेस या इरिटेबिलिटी क्यों शो कर रहा है। तो जैसे ही पेशेंट का क्या होता है, आईसीपी बढ़ता है, है ना, तो एक तो होता है ब्रेन में तीन चीज़ें चलती है, एक होता है आईसीपी, एक होता है एमएपी, एमएपी होता है मीन आर्टेरियल प्रेशर, और एक होता है सीपीपी, सीपीपी का मतलब होता है सेरिब्रल परफ्यूजन प्रेशर। ये जो सीपीपी है ये क्या है, तो ये सीपीपी है जो सेरिब्रम की जो ब्लड सेरिब्रम के जो ब्रेन के यानी कि जो टिश्यू और सेल है उनको जो ब्लड का परफ्यूजन हो रहा है, है ना। सीपीपी क्या है, तो ब्लड का क्या होना, परफ्यूजन, और किसको, ब्रेन के सेल और टिश्यू को। आईसीपी क्या है, तो आईसीपी जो ब्रेन यानी कि जो क्रेनियल कैविटी है उसके अंदर का प्रेशर है, और मीन आर्टेरियल प्रेशर जो है, मीन आर्टेरियल प्रेशर यानी कि आर्टरीज़ के अंदर एक जो है सभी आर्टरी का एक एवरेज प्रेशर निकाला गया है, वो प्रेशर है। तो जो आपका आईसीपी है, आईसीपी नॉर्मल आईसीपी कितना होता है, तो नॉर्मल आईसीपी तो हमने कहा five to fifteen M M H G होता है। नॉर्मल एमएपी कितना होता है, नॉर्मल एमएपी होता है nineteen three point three three.
M M of H G. कितना? 93.33 M M of H G. और आपका जो सी पी पी होता है, C P P, C P P होता है 83.33 एम एम एच जी। कितना? 83.33 एम एम ऑफ एच जी। और जब क्या होता है, अब आप कहेंगे कि ये आई सी जो है ये कैसे आया, एम ए पी आया कैसे? तो एम ए पी निकालने के लिए आपको क्या करना होगा, एम ए पी निकालने के लिए, तो एम ए पी निकालने के लिए यानी कि सी पी पी निकालने के लिए एक फार्मूला रहता है। सी पी पी निकालने के लिए क्या है, एक फार्मूला है। फार्मूला क्या है सी पी पी निकालने का? फार्मूला देखें, सी पी पी निकालने का फार्मूला है सी पी पी, और सी पी पी निकालने का फार्मूला क्या है, तो सी पी पी बराबर M A P minus I C P, M A P minus I C P. M A P क्या होता है, नॉर्मल होता है 93.33 एम एम एच जी और आई सी पी होता है normal 10 M M H G. तो जो सी पी पी है वो नॉर्मल कितना आया, 83.33 एम एम एच जी। कितना? 83.33 एम एम एच जी। क्या आ गया, सी पी पी आ गया। तो सी पी पी हमने कहा कि क्या है, जो ब्लड वेस्ट, जो ब्लड के यानी कि जो ब्रेन के सेल और टिश्यू है उनको जो ब्लड का सप्लाई मिल रहा है, वो ब्लड की सप्लाई जो है वो अच्छे से जा रही है कि नहीं, उसका प्रेशर जो है वो क्या है, सी पी पी है। अब क्या होगा, जैसे जैसे पेशेंट का आई सी पी बढ़ता है, जैसे जैसे क्या होगा, पेशेंट का आई सी पी बढ़ेगा तो पेशेंट का सी पी पी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। जैसे जैसे आई सी पी बढ़ेगा वैसे वैसे क्या हो जाएगा, सी पी पी हो जाएगा। और जैसे ही क्या हो गया, ब्लड का परफ्यूज़न क्या हो गया, डिक्रीज हुआ। जैसे ही क्या हुआ, ब्रेन के सेल और टिश्यू को डिक्रीज ब्लड परफ्यूज़न, ब्लड का परफ्यूज़न डिक्रीज हुआ तो पेशेंट को ब्लड कम जाएगा, तो उसकी वजह से ऑक्सीजन कम जाएगी, उसकी वजह से ऑक्सीजन कम मिलेगी, उसकी वजह से ग्लूकोज कम मिलेगा। क्या? उसकी वजह से ऑक्सीजन कम मिलेगी, उसकी वजह से ग्लूकोज कम मिलेगा। और जैसे ही ब्रेन को क्या हुआ, ग्लू ऑक्सीजन की कमी आई, जैसे ही ब्रेन को क्या हुआ, ऑक्सीजन की कमी आई, तो ऑक्सीजन की कमी को आना हमने बोला हाइपोक्सिया। क्या? हाइपोक्सिया। क्या हो गया पेशेंट को, हाइपोक्सिया हो गया साहब। और हाइपोक्सिया होने से क्या हो गया, जो हमने कहा कि अर्ली साइन क्या आ रहा था, रेस्टलेसनेस, इरिटेबिलिटी या अल्टर्ड लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस की जो फीलिंग जो शो कर रहा था patient, that is cause by hypoxia. होने का कारण क्या था, हाइपोक्सिया। यही हम शो कर रहे थे। हमने कहा कि होता क्यों है, तो होने का कारण था कि पेशेंट के अंदर जैसे ही आईसीपी बढ़ता है सीपीपी कम हो जाता है, और सीपीपी का कम होना क्या कहलाएगा, यानी कि उसकी ब्लड सप्लाई, उसको परफ्यूज़न जो है वो कम हो रहा है। और जैसे ही परफ्यूज़न होना कम हुआ, पेशेंट किस में चला गया, हाइपोक्सिया में चला गया। और हाइपोक्सिया की वजह से क्या हो गया, तुरंत पेशेंट को सबसे पहले जो साइन आया वो क्या है, रेस्टलेसनेस एंड इरिटेबिलिटी। इसके अलावा इसके अलावा और क्या क्या साइन होंगे, तो और साइन सिम्टम की बात करें, क्या क्या साइन सिम्टम आएंगे, तो पेशेंट को क्या होगा, हेडेक होगा। पेशेंट को क्या होगा, हेडेक होगा। पेशेंट को वर्टाइगो है ना, पेशेंट को क्या होता है, हेडेक होता है, हेडेक, हेडेक होगा पेशेंट को, हेडेक। इसके अलावा पेशेंट को क्या होगी, सीवियर वॉमिटिंग, या आप कह सकते हो प्रोजेक्टाइल वॉमिटिंग होगा। पेशेंट के वाइटल्स बदल जाएंगे और वाइटल्स चेंज होके पेशेंट को जो है मोस्टली आपको जो है टेम्परेचर चेंज मिलेगा और टेम्परेचर में हाइपरथर्मिया देखने मिलेगा, हाइपरथर्मिया। इसके अलावा पेशेंट को वर्टाइगो की फीलिंग आएगी, वर्टाइगो। पेशेंट को क्या होगा, वर्टाइगो, वर्टाइगो होगा, डिजीनेस होगा, वर्टाइगो होगा, डिजीनेस होगा। इसके अलावा और क्या क्या हो सकता है, तो पेशेंट को सीजर आ सकता है। क्या हो सकता है, पेशेंट को सीजर आ सकते हैं, सीजर, सीजर आ सकते हैं पेशेंट को। क्या आ सकते हैं, सीजर आ सकते हैं, है ना। वाइटल के अंदर मोस्टली आपको क्या देखने मिलेगा, हाइपरथर्मिया देखने को मिलेगा। इसके अलावा पेशेंट का जब क्या होगा, आईसीपी बढ़ेगा तो रेस्पिरेटरी सेंटर क्या होंगे, सप्रेस होंगे, और रेस्पिरेटरी सेंटर जब सप्रेस होंगे तो उसकी वजह से पेशेंट की रेस्पिरेटरी रेट क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। क्या हो जाएगी, रेस्पिरेटरी रेट क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। इसके साथ साथ पेशेंट के अंदर आपको क्या देखने को मिल सकता है, आ, जो है ब्रेडिकार्डिया देखने को मिल सकता है। क्या देखने को मिल सकता है, ब्रेडिकार्डिया। और पेशेंट का बीपी जो है, बीपी वो क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। ये आपको वाइटल्स के अंदर कुछ चेंजेस देखने मिलेंगे। क्या पेशेंट का ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा, टेम्परेचर बढ़ जाएगा, यानी कि हाइपरथर्मिया शो करेगा, रेस्पिरेशन कम हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगी रेट, और उसकी पल्स जो है वो क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी, पेशेंट ब्रेडिकार्डिया शो करेगा। इसके अलावा आप जो है पेशेंट की आई को देख के पता लगा सकते हो, पेशेंट में कुछ ऑकुलर साइन देखने मिलेंगे। क्या देखने मिलेगा, कुछ ऑक्यूलर साइन देखने मिलेंगे। और ऑक्यूलर साइन में क्या होगा, तो ऑक्यूलर साइन की बात करें, ऑक्यूलर साइन, ऑक्यूलर साइन, तो ऑक्यूलर साइन की बात करें, ऑक्यूलर साइन, ऑक्यूलर साइन, और ऑक्यूलर साइन में क्या देखेंगे हम, प्यूपिल का रिएक्शन चेक करेंगे। प्यूपिल का रिएक्शन मान लीजिएगा ये क्या है, हमारे नॉर्मल प्यूपिल का साइज है, this is a normal pupil size. ये क्या है, ये हमारे नॉर्मल प्यूपिल है। <clears throat> आपने देखा कि दोनों प्यूपिल्स है, दोनों प्यूपिल का साइज़ क्या है, नॉर्मल है। नॉर्मल जो प्यूपिल होता है, नॉर्मल प्यूपिल का साइज़ होता है two to six M M. कितना, two to six M M size का होता है प्यूपिल, है ना। तो क्या है, नॉर्मल प्यूपिल है। जैसे ही आपने क्या किया, आपने देखा, आपने देखा तो आपको क्या हो रहा है, एक, एक प्यूपिल तो क्या हो रहा है, डायलेटेड शो हो रहा है। आपने देखा कि एक प्यूपिल तो थोड़ा बड़े साइज़ का है और दूसरा प्यूपिल जो है वो क्या है, नॉर्मल है।
एक प्यूपिल तो क्या है, बड़ा है, एक प्यूपिल क्या है, नॉर्मल है। ये प्यूपिल तो हो गया लार्ज, ये तो क्या हो गया लार्ज, और ये क्या पड़ा है नॉर्मल। इसका मतलब पेशेंट में क्या हो गया है, पेशेंट को नर्व का डैमेज हो गया है, है ना। यूनिलैटरली प्यूपिल डायलेशन और का है, क्या और का है, यूनिलैटरल डायलेशन है, यूनिलैटरल प्यूपिल डायलेशन हो गया है, यूनिलैटरल प्यूपिल डायलेशन। और यूनिलैटरल प्यूपिल डायलेशन जो है वो शो करता है कि पेशेंट को इंजरी हो गया है थर्ड क्रेनियल नर्व का। क्या थर्ड क्रेनियल नर्व का क्या हो गया, इंजरी हो गया है। क्या हो गया है, थर्ड क्रेनियल नर्व का इंजरी हो गया है। पेशेंट क्या शो करेगा, injury of third cranial nerve, उसको क्या हो गया है, थर्ड क्रेनियल नर्व का इंजरी हो गया। इसी के साथ साथ आपने देखा कि पेशेंट जिसमें अगर क्या हो रखे हैं, दोनों अगर प्यूपिल डायलेटेड है, अगर क्या हो गया बाईलेटरल प्यूपिल डायलेशन हो गया, दोनों प्यूपिल ही क्या हो रखे हैं, डायलेटेड हो रखे हैं। अगर क्या है बाईलेटरल प्यूपिल डायलेशन है, अगर क्या है बाईलेटरल प्यूपिल डायलेशन है, क्या अगर बाईलेटरल प्यूपिल डायलेशन है, इसका मतलब पेशेंट में क्या हो गया है, पेशेंट की ब्रेन डेथ हो गई है। पेशेंट की क्या हो गई है, ब्रेन डेड हो गया है, ब्रेन की क्या हो गई, डेथ हो गई। और ब्रेन का डेथ होना क्या कहलाता है, ओमनियस साइन कहलाता है। क्या कहलाता है, ओमनियस साइन। क्या कहलाता है, ओमनियस साइन कहलाता है, है ना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है ओमनियस साइन, यानी कि ब्रेन डेथ, यानी कि पेशेंट का क्या हो गया है, बायोलॉजिकल डेथ हो गई है। पेशेंट की क्या हो गई है, बायोलॉजिकल डेथ हो चुकी है। ब्रेन डेथ या बायोलॉजिकल डेथ। पेशेंट जो होता है, पर्सन जो होता है, पर्सन की दो तरीके की डेथ होती है, एक होती है ब्रेन डेथ और एक होती है कार्डियक डेथ। जब हार्ट काम करना बंद कर दे उसको बोलते हैं हम क्लिनिकल डेथ, है ना। जो हॉस्पिटल सेक्टर में जो भी प्रैक्टिस सेक्टर में जो डिटेक्ट की जाती है वो क्लिनिकल डेथ होती है। जब किसी पेशेंट का ब्रेन डेथ हो जाए तो उस कंडीशन को हम बोलते हैं बायोलॉजिकल डेथ। तो पेशेंट क्या हो गया है, बायोलॉजिकली डाइड हो गया है, है ना। हार्ट हो सकता है उसका काम कर रहा है पर ब्रेन ने काम करना बंद कर दिया है। इसके अलावा एक कंडीशन हो सकती है कि आपने देखा तो प्यूपिल जो है वो बहुत ही आपको पिन पॉइंट देखने को मिल रहे हैं। क्या पिन पॉइंट प्यूपिल देखने को मिल रहे हैं, है ना। पिन पॉइंट प्यूपिल, बिल्कुल छोटे छोटे प्यूपिल है, पिन पॉइंट प्यूपिल। और पिन पॉइंट प्यूपिल जो है ये इंडिकेट करता है किसको, तो इंडिकेट करता है कि हो सकता है पेशेंट के पॉन्स के अंदर कोई डैमेज हो गया हो, पोंटाइन हेमरेज है, या पेशेंट ने क्या किया है, ओपियोइड ड्रग का ओवरडोज ले लिया। ये किसको इंडिकेट करता है, तो इंडिकेट करता है पोंटाइन हेमरेज। या तो क्या हो सकता है पेशेंट को पोंटाइन हेमरेज, इसके अलावा एक कंडीशन और ये है, और वो क्या है, ओवरडोज ऑफ ओपियोइड। अगर किसी ने ओपियोइड का ओवरडोज ले लिया है तो उस कंडीशन में भी आपको क्या देखने मिल सकता है, उस कंडीशन में भी आपको देखने को मिल सकता है पेशेंट का पिन पॉइंट प्यूपिल। ये हमारे क्या रहते हैं ओकुलर साइन। हमने कहा कि दोनों अगर नॉर्म, दोनों प्यूपिल नॉर्मल है, ठीक है, अगर एक साइड का प्यूपिल डायलेटेड है, एक साइड का प्यूपिल नॉर्मल है, यानी कि यूनिडायलेशन, यूनिलैटरल डायलेशन हो गया, और यूनिलैटरल डायलेशन ऑफ प्यूपिल का मतलब है कि पेशेंट की थर्ड क्रेनियल नर्व, और थर्ड क्रेनियल नर्व का नाम क्या था, ओक्यूलोमोटर नर्व का क्या हो गया है, डैमेज हो गया। अगर दोनों की दोनों प्यूपिल डायलेटेड है, इसका मतलब पेशेंट का क्या हो गया है, ब्रेन का डेथ हो गया है, जिसको हम बायोलॉजिकल डेथ बोल सकते हैं, यानी कि पेशेंट के अंदर क्या आ गया है, ओमनियस साइन आ गया। और अगर दोनों के दोनों प्यूपिल क्या है, पिन पॉइंट है, तो इंडिकेट करता है कि पेशेंट के अंदर क्या हो गया, पोंटाइन हैमरेज हो गया है, या पेशेंट को क्या है, ओवरडोज हो गया है किसका, ओपियोइड ड्रग का, है ना। इसके अलावा, इसके अलावा एक इसके अंदर जो है एक ट्रायड बनता है, और उस ट्रायड का नाम है कुशिंग ट्रायड, जो कि लेट साइन में शो होगा, है ना, और बहुत ही इंपॉर्टेंट साइन रहता है, काफ़ी बार पूछे जाने वाला क्वेश्चन रहा है। तो लेट साइन, और लेट साइन में क्या है, कुशिंग ट्रायड। क्या, कुशिंग ट्रायड, कुशिंग ट्रायड क्या होगा इस कुशिंग ट्रायड में, तो ट्रायड वर्ड है, ट्रायड का मतलब होता है इसमें क्या होंगी, तीन चीज़ें होंगी। ट्रायड है इसका मतलब कोई तीन चीज़ें होंगी। तीन क्या होगा, तो पेशेंट का सिस्टोलिक बीपी बढ़ेगा। क्या, पेशेंट का सिस्टोलिक बीपी क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। पेशेंट की, पेशेंट का प-, यानी कि पल्स प्रेशर जो है वो क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। पेशेंट ब्रैडीकार्डिया शो करेगा, यानी कि हार्ट रेट जो है वो क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। क्या हो जाएगी, हार्ट रेट डिक्रीज हो जाएगी। और पेशेंट क्या शो करेगा, चैन स्ट्रोक रेस्पिरेशन। क्या, चैन स्ट्रोक रेस्पिरेशन शो करेगा, यानी कि रेस्पिरेशन जो है वो कैसा हो जाएगा, इरेगुलर टाइप का हो जाएगा, है ना। तो जो है इसके लिए आप एक ट्रिक याद रख सकते हो कि सिस्टोलिक बीपी बढ़ जाएगा, एस एस ए सिस्टोलिक बीपी, जो कि क्या होगा, इंक्रीज होगा। बी, बी से पेशेंट किस में जाएगा, ब्रेडिकार्डिया में, और आई, आई का मतलब है पेशेंट के अंदर क्या हो जाएगा, इरेगुलर रेस्पिरेशन, या आप कह सकते हो कि सी, सी का मतलब पेशेंट में चैन स्ट्रोक रेस्पिरेशन देखने को मिलेगा। इसके अलावा पेशेंट जो है वो अटैक्सिया शो करेगा, पेशेंट सही से नहीं चल पाएगा, लड़खड़ा के चलेगा पेशेंट, है ना। अटैक्सिया, अटैक्सिया का मतलब होता है लड़खड़ा कर चलना। इसके अलावा सीजर, सीजर आ सकते हैं पेशेंट में। सीजर का मतलब होता है involuntary movement of, involuntary movement, involuntary movement of, involuntary movement of voluntary muscles. क्या, involuntary movement of voluntary muscle, Movement of voluntary muscle. अगर क्या हो जाए, जो आपकी वॉल्यूंट्री इनवॉल्यूंट्री मसल है उनके अंदर क्या हो जाए, इनवॉल्यूंट्री मूवमेंट होना शुरू हो जाए, उस कंडीशन को आप क्या बोलते हो, सीजर बोलेंगे। क्या? सीजर। इसके अलावा पेशेंट के मोटर फंक्शन के अंदर चेंजेस हो जाएंगे और पेशेंट को क्या हो जाएगी, पहले तो वीकनेस फील होगी और वीकनेस से पेशेंट किसके अंदर चला जाएगा, हेमीप्लेजिया की कंडीशन में चला जाएगा। क्या हो जाएगा, पेशेंट को पहले वीकनेस होगी और वीकनेस से पेशेंट किस में चला जाएगा, हेमीप्लेजिया में चला जाएगा। इसके अलावा और क्या क्या सिम्टम देखने को मिल सकते हैं, तो पेशेंट के अंदर जो है वो पॉजिटिव बेबिंस्की रिफ्लेक्स देखने को मिल सकता है। क्या देखने को मिल सकता है, पॉजिटिव बेबिंस्की रिफ्लेक्स। क्या होता है पॉजिटिव बेबिंस्की रिफ्लेक्स? तो अगर बात करें पॉजिटिव बेबिंस्की रिफ्लेक्स के बारे में, what is positive Babinski reflex? सबसे पहले तो हम बात करते हैं बेबिंस्की रिफ्लेक्स क्या होता है। बेबिंस्की रिफ्लेक्स, तो सबसे पहले हम बात करें बेबिंस्की रिफ्लेक्स। सबसे पहले अगर बात करें बेबिंस्की रिफ्लेक्स क्या होता है, बेबिंस्की रिफ्लेक्स, तो बेबिंस्की रिफ्लेक्स में क्या होगा, पेशेंट जो है, पेशेंट, पेशेंट को क्या होगा, जैसे हाँ, बच्चे के अंदर होता है ये, है ना, बच्चे के अंदर, बच्चे के अंदर एक साल तक परसीव होता है ये, वन ईयर तक बच्चे के अंदर है परसीव होता है। पर अगर टू ईयर तक हो रहा है इसका मतलब क्या है, नॉर्मल है। पर अगर दो साल के बाद भी अगर बच्चे में बेबिंस्की रिफ्लेक्स शो कर रहा है, इसका मतलब इंडिकेट करता है कि बच्चे का डेवलपमेंट जो है वो अच्छे से प्रॉपरली नहीं हो रहा है, है ना। उसके बाद अगर शो हो रहा है इसका मतलब बच्चे का डेवलपमेंट जो है वो अच्छे से नहीं हो रहा है। होता क्या है इसमें, तो जैसे क्या है कि बच्चे का ये जो पैर है, ये जैसे बच्चे का पैर है, ये कोई बच्चे का पैर है, है ना। जब क्या करेंगे, इस पैर का जो सोल वाला हिस्सा है, है ना, ये तो अपर पार्ट है इसका, इस, इस जो सोल वाला हिस्सा है, सोल, ये सोल है, है ना, पैर का जो तलवा है उसको क्या करेंगे, जब आप कोई एक ब्लंट ऑब्जेक्ट लेंगे, आपने क्या किया, एक ब्लंट ऑब्जेक्ट लिया और ब्लंट ऑब्जेक्ट के थ्रू जब आप क्या करेंगे, इसको स्टिमुलेट करेंगे, और स्टिमुलेट कैसे, तो जब इसका लेटरल सरफेस जो है इसको इस तरीके से जब आप स्टिमुलेट करते हुए ऊपर की तरफ जाएंगे तो बच्चा क्या शो करेगा, तो बच्चा डोर्सीफ्लेक्शन ऑफ ग्रेट टो, जो टो है उसको तो क्या कर लेगा, डोर्सीफ्लेक्स कर लेगा। क्या कर लेगा, डोर्सीफ्लेक्शन ऑफ ग्रेट टो। क्या शो करेगा, dorsiflexion of great toe, great toe, यानी कि जो पैर का अंगूठा है उसको तो डोर्सीफ्लेक्स करेगा, फ्लेक्स, फ्लेक्शन करेगा, एंड फैनिंग ऑफ फिंगर, और क्या शो करेगा, फिंगर्स को जो है वो फैन की तरह फैला लेगा, और क्या शो करेगा, फैनिंग ऑफ फिंगर।
क्या शो करेगा? फैनिंग ऑफ फिंगर। होता क्या है बेबिंस्की रिफ्लेक्स? तो बेबिंस्की रिफ्लेक्स हमने कहा कि एक बच्चे के अंदर एक रिफ्लेक्स है, जब क्या करते हो आप, एक छोटा बच्चा जो एक साल तक का बच्चा है उस बच्चे के अंदर क्या करना, क्या करेंगे आप, जब उसका पैर, जो पैर का सोल वाला हिस्सा है उसके जब लेटरल पार्ट को किसी ब्लंट ऑब्जेक्ट के थ्रू जब आप स्टिमुलेट करते हो तो बच्चे का जो, जो बच्चा अपने जो ग्रेट टो पैर का अंगूठा है उसको तो क्या करेगा, डोर्सीफ्लेक्स करेगा और अपनी फिंगर का क्या करेगा, फैनिंग शो करेगा। इसको हम बोलते हैं Babinski reflex, that is normal in infant. अगर बच्चा एक साल तक शो कर रहा है इसका मतलब नॉर्मल है। एक साल के बाद अगर दो साल तक भी शो कर रहा है तो भी ठीक है, पर अगर दो साल के बाद अगर ये शो कर रहा है इसका मतलब क्या है, अब नॉर्मल है। अब क्या हो, एक अडल्ट पर्सन जिसके अंदर क्या है, आप हेड इंजरी हुई है और आप इसको अंदर चेक कर रहे हो, अडल्ट के अंदर जो है वो प्लांटर फ्लेक्शन होता है, है ना, अडल्ट के अंदर होता है प्लांटर फ्लेक्शन, बच्चे के अंदर होता है पॉजिटिव बेबिंस्की रिफ्लेक्स। अब एक अडल्ट के अंदर आप क्या कर रहे हो, अगर आ, रिफ्लेक्स चेक कर रहे हो, रिफ्लेक्स जैसे आपने उसकी जो है लेटरल कर, लेटरल पार्ट ऑफ जो सोल है उसको जैसे आपने स्टिमुलेट किया, एक अडल्ट ने क्या कर दिया, अगर पॉजिटिव बेबिंस्की रिफ्लेक्स शो कर दिया है इसका मतलब वो इंडिकेट कर रहा है कि उसको क्या हो गई है, ब्रेन का इंजरी हुआ है। और ब्रेन में कहाँ, तो उसका जो अपर मोटर न्यूरॉन है, जो अपर मोटर न्यूरॉन है वहाँ क्या हो गई है, इंजरी हो गई है। और अपर मोटर न्यूरॉन कहाँ प्रेजेंट है, तो अपर मोटर न्यूरॉन प्रेजेंट है जो उसका फ्रंटल लोब है, फ्रंटल लोब के अंदर उसका प्राइमरी मोटर एरिया पड़ा है और प्राइमरी मोटर एरिया में उसके अपर मोटर और लोअर मोटर न्यूरॉन पड़े हैं, वहाँ उसको क्या हो गई है, इंजरी हो गई है, <clears throat> है ना। इसके अलावा, इसके अलावा और क्या देखेंगे आप, ये हमारा था पॉजिटिव बेबिंस्की रिफ्लेक्स। इसके अलावा आप पोस्चर देख सकते हैं, अगर पेशेंट, एक पेशेंट है जो कैसा पोस्चर शो कर रहा है, डीकॉर्टिकेट। डीकॉर्टिकेट का मतलब फ्लेक्सर पोस्चर, डीकॉर्टिकेट का मतलब है flexor posture, flexor posture. Flexor posture का मतलब पेशेंट जो है वो बेड पे लेटा हुआ है और उसने अपने दोनों हैंड जो है उनको क्या कर रखा है, यानी एल्बो जो है उनको तो फ्लेक्स कर रखा है, है ना, और लेग जो है वो एक्सटेंडेड है। ये कहलाता है डीकॉर्टिकेट या फ्लेक्सर पोस्चर, जो इंडिकेट करता है कि पेशेंट की सेरिब्रल कॉर्टेक्स को क्या हो गई है, इंजरी हो गई है। एक होता है डी सेरिब्रेट पोस्चर, क्या डी सेरिब्रेट, और डी सेरिब्रेट पोस्चर का मतलब है एक्सटेंसर पोस्चर। डी सेरिब्रेट पोस्चर का मतलब क्या है, एक्सटेंसर पोस्चर, एक्सटेंसर पोस्चर। और एक्सटेंसर पोस्चर का मतलब है कि पेशेंट क्या करेगा, अपने दोनों हैंड या एल्बो जो है उनको क्या शो करेगा, एक्सटेंडेड, और इसके साथ साथ लेग भी उसकी क्या मिलेगी आपको, एक्सटेंडेड मिलेगी। और डी सेरिब्रेट पोस्चर अगर शो कर रहा है इसका मतलब है इंजरी है उसको, किसमें इंजरी हो गई है, किसको, सेरिब्रम को इंजरी हो गई है, कहाँ, सेरिब्रम में क्या हो गई है, इंजरी हो गई है अगर डी सेरिब्रेट पोस्चर शो किया जा रहा है। नेक्स्ट, तो अब डायग्नोस कैसे किया जाएगा, डायग्नोसिस।
तो डायग्नोस कैसे करेंगे? तो डायग्नोस पेशेंट का आईसीपी चेक करेंगे, और आईसीपी चेक करने के लिए क्या करना होगा, वेंट्रिकुलोस्टॉमी, यानी वेंट्रिकुल, वेंट्रिकल जो है उनके अंदर क्या करेंगे, एक होल बना के उसका क्या किया जाएगा, आईसीपी चेक किया जाएगा, वेंट्रिकुलोस्टॉमी। इसके अलावा सीटी एमआरआई करवाएंगे पेशेंट की, आप जो है सीटी और एमआरआई करवाएंगे तो सीटी और एमआरआई के अंदर आप देख सकते हैं पेशेंट का जो है और वहाँ पे कोई लीजन बना हुआ है या कुछ भी है तो आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो अगर पेशेंट का आईसीपी अब बढ़ा हुआ है, हमें पता चल चुका है, हमने डायग्नोस कर लिया है, तो अब उसका ट्रीटमेंट क्या रहे, तो ट्रीटमेंट क्या रहेगा, तो पेशेंट को आपने क्या करना है, ऑस्मोटिक डाययूरेटिक्स देने। क्या देने हैं, ऑस्मोटिक डाययूरेटिक देंगे, ऑस्मोटिक डाययूरेटिक्स, ऑस्मोटिक डाययूरेटिक। और ऑस्मोटिक डाययूरेटिक का एग्जांपल है मैनिटोल। ऑस्मोटिक डाययूरेटिक का एग्जांपल क्या है, mannitol. Mannitol is a drug of choice, mannitol is a drug of choice for increase ICP. और मैनिटोल जो है ये ट्वेंटी परसेंट सॉल्यूशन होता है, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन है। कैसा सॉल्यूशन है, हाइपरटोनिक है। कैसा है, हाइपरटोनिक, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन है, है ना। इसके अलावा आप अगर पेशेंट का आरएफटी वगैरह नॉर्मल है तो आप उसको ओरली यूरिया वगैरह दे सकते हो, है ना, ग्लिसरॉल दिया जा सकता है। इसके अलावा जो है सोडियम एनहाइड्रस कैटेगरी से आप एसिटाजोलामाइड वगैरह दे सकते हो, है ना। इसके अलावा और काफ़ी सारी डाययूरेटिक्स कैटेगरीज रहती है, जिसमें से डाययूरेटिक कैटेगरी में आप पेशेंट को पोटेशियम स्पेयरिंग डाययूरेटिक दे सकते हो। पोटेशियम स्पेयरिंग डाययूरेटिक का एग्जांपल है स्पाइनोलैक्टोन। क्या स्पाइनोलैक्टोन दिया जा सकता है, स्पाइनोलैक्टोन, है ना, स्पाइनोलैक्टोन दिया जा सकता है। इसके अलावा लूप डाययूरेटिक, और लूप डाययूरेटिक का एग्जांपल फुरोसेमाइड यानी कि लेसिक्स, लेसिक्स दे सकते हो आप पेशेंट को, है ना, लेसिक्स, ताकि क्या हो वहाँ से जो है वो सी एस एफ जो है वो वहाँ से ड्रेन हो सके और आई सी पी जो है वो कम हो सके, है ना। इसके अलावा एंटी इन्फ्लामेटरी और एंटी इन्फ्लामेटरी की कैटेगरी में आप स्टीरॉइड्स काम में ले सकते हो। स्टीरॉइड, स्टीरॉइड दिए जाएंगे पेशेंट को, स्टीरॉइड ताकि इन्फ्लामेशन को कम किया जाए। एनाल्जेसिक पेन को रिलीव करने के लिए, डिक्रीज पेन, पेन को कम करने के लिए क्या देंगे, एनाल्जेसिक देंगे। आ, सीजर से प्रिवेंट करने के लिए, है ना, prevent from fits, convulsion, convulsion से प्रिवेंट करने के लिए, प्रिवेंट फ्रॉम फिट्स, फिट्स से बचाने के लिए आप क्या करोगे, पेशेंट को क्या दोगे, एंटी कन्वल्सेंट दोगे। फिट से प्रिवेंट करने के लिए क्या देना है, एंटी कन्वल्सेंट देना है। और एंटी कन्वल्सेंट का एग्जाम्पल फेनिटोइन, क्या फेनिटोइन देंगे, एग्जाम्पल फेनिटोइन, है ना। यानी कि पेशेंट को कहीं सीजर ना आ जाए तो सीजर से प्रिवेंट करने के लिए उसको आपने क्या देना है, फेनिटोइन। तो इस तरीके से कुछ सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट रहेगा जिसके अंदर हम जो है सिम्टम के तौर पे उसको क्या करेंगे, ट्रीट करेंगे, ताकि जो है पेशेंट में कॉम्प्लिकेशन को आगे जो है वो कम किया जा सके।
है ना। इसके अलावा नेक्स्ट अगर बात करें तो ये सारे काम हमने कर लिए। अब नर्स का रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होगा इस पेशेंट के लिए, नर्सिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी। और नर्सिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात करें तो पेशेंट को सबसे इंपॉर्टेंट बात है पोजीशन, और बहुत ज़्यादा बा, बा, बार बहुत ज़्यादा बार क्वेश्चन पूछा गया है एग्जाम के अंदर पोजीशन से रिलेटेड कि एक इंक्रीज आईसीपी वाले पेशेंट को कैसी पोजीशन दोगे। तो इंक्रीज आईसीपी वाले पेशेंट जो है उसका आपने क्या करना है, जो हेड ऑफ बेड है, हेड ऑफ बेड है उसको क्या करना है, आपने एलिवेट करना है। और एलिवेट कितना, तो थर्टी टू फोर्टी डिग्री। कितने degree, thirty to forty degree आपने क्या करना है, उसका हेड ऑफ बेड को एलिवेट करना है, यानी कि सेमी फाउलर पोजीशन देंगे, है ना। ट्रेंडलनबर्ग पोजीशन पेशेंट को नहीं देनी है, अवॉइड करना होता है ट्रेंडलनबर्ग पोजीशन। ट्रेंडलनबर्ग पोजीशन नहीं देंगे। और पेशेंट की नेक और हिप को फ्लेक्स होने से प्रिवेंट करना है, फ्लेक्शन नहीं करना है। अगर फ्लेक्शन किया नेक का या नेक का अगर आपने फ्लेक्शन किया या आपने हिप को फ्लेक्स किया, तो अगर आप नेक, नेक को फ्लेक्स कर रहे हो तो उसकी वजह से जो है अपर जो है ब्रेन से क्या हो जाएगा, कैरोटिड आर्टरी ट्विस्ट होगी और वहाँ से क्या होगा, पेशेंट का जो है वीनस रिटर्न ब्रेन से क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा और वहाँ ब्लड एक्यूमुलेट होगा, तो उससे आईसीपी बढ़ने के चांस है। इसी के साथ साथ अगर आप जो है हिप को फ्लेक्स कर रहे हो तो लोअर एक्सट्रीमिटी का वीनस रिटर्न जो है लोअर एक्सट्रीमिटी को ब्लड का सप्लाई कम होगा, और जब लोअर एक्सट्रीमिटी को ब्लड का सप्लाई होगा तो उस कंडीशन में पेशेंट को क्या हो सकती है, ब्लड की सप्लाई जो है वो अपर एक्सट्रीमिटी की तरफ या ब्रेन की तरफ ज़्यादा जा सकती है, और अगर ब्रेन में ज़्यादा ब्लड जाएगा तो उस कंडीशन में क्या हो सकता है, पेशेंट का आईसीपी जो है वो बढ़ सकता है। तो इसलिए अपने पेशेंट को जो है नेक और हिप को फ्लेक्शन से बचाना है। पेशेंट का रेस्पिरेटरी स्टेटस मेंटेन मॉनिटर करते रहना आपने, है ना। पेशेंट का जो रेस्पिरेटरी स्टेटस है उसको क्या करते रहें, मॉनिटर करते रहें, देखना आपने कि कहीं पेशेंट जो है वो आ, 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 स्लो रेस्पिरेशन तो नहीं कर रहा है, कहीं जो है अगर स्लो कर रहा है तो उसकी वजह से क्या हो सकता है, रेस्पिरेटरी एसिडोसिस में जा सकता है, और अगर पेशेंट एसिडोसिस में गया तो उसकी वजह से उसका आईसीपी फिर से बढ़ सकता है। और आपने पेशेंट को क्या करना है, हाइपोक्सिया से प्रिवेंट करके रखना है। इसके अलावा आपने मॉर्फिन सल्फेट का एडमिनिस्ट्रेशन करना अवॉइड करना है। अगर आपने पेशेंट को मॉर्फिन सल्फेट दिया तो मॉर्फिन सल्फेट क्या करेगी, मॉर्फिन जो है ये वैसोकॉन्स्ट्रिक्शन करवाएगी, क्या करेगी, सी एन एस डिप्रेसेंट है ये, तो ये क्या करेगी, when when vaso constriction कराएगी ब्रेन के अंदर जाके, और ब्रेन की वेन को जब कंस्ट्रिक्शन करा, कंस्ट्रिक्शन कराएगी तो उसकी वजह से ब्लड की जो है ब्रेन जो है ब्रेन के अंदर ऑक्सीजन का सप्लाई कम होगा, और ऑक्सीजन का सप्लाई कम होने से वहाँ क्या हो जाएगा, हाइपोक्सिया, और हाइपोक्सिया क्या लीड करेगा, रेस्टलेसनेस, और आईसीपी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, और आईसीपी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। इसलिए क्या करना आपने, पेशेंट को मॉर्फिन अवॉइड करना है। इसके साथ साथ आपने क्या करना है, पेशेंट को मैकेनिकल वेंटिलेशन प्रिस्क्राइब करना है। पेशेंट को मैकेनिकली अगर वेंटिलेशन जो है ज़रूरत है तो मेंटेन करके रखें, और जो है उसका जो सी ओ टू का लेवल है वो क्या नहीं होना चाहिए, लगभग thirty to thirty five M M H G रहना चाहिए, यानी अपने पेशेंट को हाइपर वेंटिलेट करके रखना है। अगर पेशेंट हाइपर वेंटिलेट रहेगा तो उसकी वजह से वहाँ पे जो है या, आ, जो है ब्लड का फ्लो जो है वो थोड़ा कम रहेगा, और ब्लड का फ्लो थोड़ा कम रहेगा तो उसकी वजह से पेशेंट को क्या है आईसीपी जो है वो बढ़ने के चांस नहीं होंगे, कम रहेगा, ताकि पेशेंट को प्रॉब्लम ना हो आईसीपी कम करने के लिए, है ना। इसके साथ साथ आपने क्या करना है, पेशेंट का बॉडी टेम्परेचर मेंटेन करके रखना है। अगर पेशेंट को ठंड लग रही है और ठंड लगने लगी तो पेशेंट क्या करेगा, सीवर करेगा, और पेशेंट ने जैसे सीवरिंग शुरू की तो पेशेंट की सीवरिंग करने से पेशेंट को क्या हो सकता है, आईसीपी बढ़ सकता है। इसके अलावा इन्वायरमेंटल स्टिमुलाई प्रिवेंट करने आपने कोई इन्वायरमेंटल स्टिमुलाई उसको ना मिले, है ना, कूल और नॉन स्टिमुलेंट इन्वायरमेंट प्रोवाइड करना है। इसके अलावा आपने इलेक्ट्रोलाइट लेवल को जो है उनको क्या करना है, पेशेंट का मॉनिटर करते रहना है। पेशेंट का एसिड बेस बैलेंस जो है उसको क्या करके रखना है, मेंटेन करके रखना है। और इनटेक आउटपुट जो है पेशेंट का आपने डेली का मॉनिटर करते रहना है। फ्लूइड इंटेक जो है वो लगभग 1200 सौ एम एल पर डे के हिसाब से आपने लिमिट करके रखना है, ज़्यादा फ्लूइड पेशेंट को नहीं देना है। और पेशेंट को इंस्ट्रक्ट करना है कि तुम्हें ना ही तो क्या करनी है, स्ट्रेनिंग नहीं करनी है। क्या नहीं करनी है, स्ट्रेनिंग। स्ट्रेनिंग का मतलब होता है जो स्टूल पास आउट करते टाइम जो प्रेशर क्रिएट किया जाता है उसको स्ट्रेनिंग बोलते हैं, तो स्ट्रेनिंग को अवॉइड करना है। इसके साथ साथ जो है कफिंग, है ना, स्नीजिंग, इन चीज़ों को क्या करना है, अवॉइड करना है। कफिंग, स्नीजिंग, है ना, बेंडिंग फॉरवर्ड, है ना, इन सारी चीज़ों को क्या करना है, पेशेंट ने अवॉइड करना है। ये सारे के सारे काम उसने नहीं करने हैं, क्योंकि अगर ऐसे काम पेशेंट करेगा तो इससे पेशेंट की क्या हो सकती है, आईसीपी बढ़ सकता है, और अगर आईसीपी बढ़ेगा तो क्या हो सकती है, प्रॉब्लमेटिक इशू हो सकता है। इसलिए आपने पेशेंट का क्या करना है, आईसीपी बढ़ने से रोकना है। तो सो ये हमारा पूरा का पूरा इंक्रीज आईसीपी का टॉपिक था। वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, ताकि इसी तरीके की अच्छी अच्छी वीडियो हम आपके लिए लेके आते रहें। और आपको कोई भी प्रॉब्लम लग रही है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, उस चीज़ में सुधार किया जाएगा। So thank you, thank you so much.